नमस्कार, स्वागत है आपका सुबह नौ बजे की खबरों के साथ। मैं हूं गुरप्रीत। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने देश में बढ़ती आबादी के मद्देनजर संसद की सीटें बढ़ाने पर जोर दिया है। चुनाव प्रक्रिया पर भी हो विचार, चुनावी वादे पूरे नहीं होने पर मुख्य न्यायाधीश ने जताई निराशा। नौ राज्यों की दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव आज, श्रीनगर लोकसभा सीट पर भी मतदान जारी, तेरह अप्रैल को आएंगे नतीजे। झारखंड के सिमडेगा में नक्सली हमला, मुठभेड़ में एक पुलिस अधिकारी समेत दो जवान शहीद, हमलावरों ने धोखे से बनाया निशाना। ओडिशा के भद्रक में सांप्रदायिक तनाव, अर्धसैनिक बलों ने किया फ्लैग मार्च, केंद्र ने की शांति बनाए रखने की अपील। डेविस कप में रोहन बोपन्ना और श्रीराम बालाजी जीते, उज्बेकिस्तान पर बनाई तीन शून्य की अजेय बढ़त, विश्व ग्रुप प्लेऑफ में पहुंचा भारत। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने देश में बढ़ती आबादी के मद्देनजर संसद की सीटें बढ़ाने पर जोर दिया है। उन्होंने लोकतांत्रिक ढांचे को मजबूत करने के लिए चुनाव सुधार की बात भी कही। शनिवार को आर्थिक सुधार और चुनावी मुद्दों के जुड़े एक सेमिनार के उद्घाटन के मौके पर राष्ट्रपति ने कहा कि अगर समय पर सुधार कर लिया जाए तो इससे न सिर्फ लोगों को न्याय मिलेगा बल्कि संविधान के आदर्शों से भी इंसाफ होता है। उन्होंने कहा कि व्यवस्था की कमियों को समझने के लिए चुनावी प्रक्रिया का निष्पक्ष विश्लेषण किया जाना चाहिए। संसदीय सीटों को बढ़ाने के मामले पर बोलते हुए प्रणब मुखर्जी ने कहा कि संसद आज भी उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना का प्रतिनिधित्व कर रही है, जबकि उसके बाद से देश की जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। मुख्य न्यायाधीश जे एस खेहर ने कहा कि आमतौर पर चुनावी वादे पूरे नहीं किए जाते हैं। उन्होंने इसके लिए राजनीतिक दलों को जिम्मेदार ठहराने पर जोर दिया। वो चुनावी मुद्दों से जुड़े आर्थिक सुधारों पर एक सेमिनार में बोल रहे थे। कार्यक्रम में राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी भी मौजूद थे।
मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि आजकल चुनावी घोषणा पत्र महज कागज का टुकड़ा बन गए हैं। उन्होंने कहा कि पिछले आम चुनाव के घोषणा पत्रों में चुनावी सुधार और वंचित तबकों को आर्थिक सामाजिक न्याय के संवैधानिक लक्ष्य के बारे में कुछ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस दीपक मिश्रा ने कहा कि उम्मीदवारों को ये समझना चाहिए कि चुनाव लड़ना निवेश नहीं है।
Every political party brazenly finds an excuse of not reaching consensus amongst allied partners. Even our legal system provides for no consequences to be suffered by political parties if promises made in the manifesto are not fulfilled. Uniform citizen, uninformed citizenry with a short-term memory forgets the election manifestos.
नौ राज्यों की 10 विधानसभा और जम्मू कश्मीर की श्रीनगर लोकसभा सीट पर उपचुनाव के लिए मतदान जारी है। जिन विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव होना है उनमें असम की धेमाजी, हिमाचल प्रदेश की धौरंज, मध्य प्रदेश की अटेर और बांधवगढ़, पश्चिम बंगाल की कांठी दक्षिण, दिल्ली की राजौरी गार्डन, राजस्थान की धौलपुर, कर्नाटक की नंजनगुड और गुंडलूपेट, झारखंड की लिट्टीपारा सीट शामिल है। श्रीनगर लोकसभा उपचुनाव के लिए 1500 से ज्यादा मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जबकि 12 लाख से ज्यादा मतदाता नौ उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे। अलगाववादी संगठनों की धमकी के मद्देनजर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। पीडीपी के नेता तारिक हमीद कर्रा के इस्तीफे के बाद से ये सीट खाली हुई थी। इस सीट पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के राष्ट्रीय अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला का मुकाबला पीडीपी के नजीर अहमद खान से होगा। चुनाव नतीजों का ऐलान 13 अप्रैल को किया जाएगा।
दिल्ली में एक सुदृढ़ अच्छी राजनीति हो, लोगों के काम हो, जो लोग चाहें सफाई वगैरह ये सब चीज़ों पे ध्यान दिया जाए और अच्छी दिल्ली बनाई जाए, साफ दिल्ली बनाई जाए।
दिल्ली की राजौरी गार्डन विधानसभा सीट पर हमारे मतदाता हमारे संवाददाता पंचानन मिश्रा ने लोगों से बात की। आइए देखते हैं लोगों की चुनाव को लेकर क्या प्रतिक्रिया है।
दिल्ली में विधानसभा की एक सीट राजौरी गार्डन के लिए इस समय उपचुनाव चल रहा है। आठ बजे वोटिंग शुरू हो चुकी है, लोग वोट डालने के लिए पहुंच रहे हैं। इस राजौरी गार्डन में आम आदमी पार्टी, कांग्रेस और बीजेपी शिरोमणि अकाली दल गठबंधन के बीच एक त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। कई लोगों से जो बात की हमने, उसमें जनता बदलाव के लिए वोट डालने की बात कह रही है। हालांकि देखना होगा कि किस तरह से दिल्ली विधानसभा में जिस तरह से सत्तर में से सड़सठ सीटें आम आदमी पार्टी दो साल पहले जीत के आई थी, क्या वो अपने इस जलवे को कायम रख सकती है या फिर कांग्रेस और बीजेपी को कोई वापसी का मौका मिल सकता है, ये दिलचस्प होगा। लेकिन एक और बात जो नज़र आ रही है वो ये है कि जिस तरह से ईवीएम मशीन को लेकर एक उंगलियां उठी थी, उसके बाद चुनाव आयोग ने ईवीएम में सारी जितने भी राजौरी गार्डन विधानसभा में मतदान केंद्र हैं, सारी मशीनों में वीवीपीएटी लगाया है, यानी कि voter verifiable paper trail system, जिससे कि ये साबित हो सकता है, दिख सकता है वोटर को कि किस किस पार्टी को उसका वोट गया है। तो ये एक सतर्कता ज़रूर नज़र आ रही है इस ईवीएम मशीन में जो जो सवाल उठे थे उसके बाद। हालांकि चुनाव आठ बजे शुरू हो चुका है, लोग यहाँ वोट डालने के लिए आ रहे हैं। अब देखना होगा, इसका फैसला तेरह तारीख को होगा कि कौन यहाँ पर जीत कराता है। इस एक सीट से दिल्ली का जो मिजाज है उसको नापने की कोशिश हो सकती है। दिल्ली की राजौरी गार्डन सीट से कैमरामैन जितेंद्र के साथ पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
चुनाव पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता प्रणव दिल्ली के राजौरी गार्डन से सीधे हमारे साथ जुड़ गए हैं। सीधे रुख करते हैं उनका। प्रणव, जो मुकाबला है वो काफ़ी कड़ा है। जो दिल्ली दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी सरकार है उसका अपनी सीट बचाने की चुनौती उनके सामने है। कांग्रेस भी कभी पांच बार इस सीट पर जीत चुकी है, तो बीजेपी भी मैदान में है। क्या कहेंगे आप?
जी देखिए, राजौरी गार्डन सीट भले ही इस एक उपचुनाव का असर जो राज्य की सत्ता उस पर न हो, मगर इस लिहाज से, सियासी लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है ये उपचुनाव। खासतौर पे एक तरह से ये इम्तिहान है आम आदमी पार्टी की जो सत्ता में जो काबिज है दल, उसके लेकर के आखिर जनता ने अब तक उनके कामकाज को किस तरह का सर्टिफिकेट दे, दे रही है जनता, वो इसके नतीजे तय करेंगे।
जी
जहां तक बीजेपी और कांग्रेस का सवाल है, कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिली थी विधानसभा चुनाव में, उनके लिए अपनी प्रतिष्ठा बचाने का सवाल है। और बीजेपी क्या विपक्ष के तौर पर बीजेपी अपना वजूद कायम कर पाएगी, क्योंकि उन उस जो विधानसभा चुनाव हुए थे वहां बीजेपी को सिर्फ तीन सीटें मिली थी।
जी।
इस लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है ये पूरा चुनाव। लेकिन सबसे ज्यादा अहम होता है जनता की जो राय है, वो जनता हमारे साथ है, वोटर्स हमारे साथ है, उनसे पूछते हैं। सर, सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे और क्या मुद्दे आपके जहन में है? हालांकि उपचुनाव है, लेकिन क्या चाहते हैं आप इस चुनाव से?
मेरा नाम विकास चोपड़ा है और रजौरी क्षेत्र में मैं रहता हूँ। हमारी ये इच्छा है कि और सुधार हो, विकास हो और अपना प्रदेश अच्छा तरक्की की तरफ जाए। मेन मुद्दा तो गुंडागर्दी और इस तरफ से है कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए।
जी, महिलाओं की आपने बात की, महिला वोटर्स भी हमारे साथ हैं। आपका पहले नाम जानना।
Shweta.
श्वेता जी, ये जान चाहेंगे कि क्या जहन में आपके है इस वक्त उपचुनाव में जहाँ वोट डालने के लिए आए?
Safety, more safety measures for women and for children also.
हमारे साथ बुजुर्ग मतदाता भी है, उनसे ही बात करेंगे। सर, आपका नाम जान।
सुभाष चोपड़ा। सुभाष चोपड़ा।
जी, आप ये बताइए, बुजुर्गों के लिए किस तरह की उम्मीदें हैं? ये एक कहा जाए कि लोकतंत्र का पर्व है जहां पर लोग अपने मत के हक का इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी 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 जी
हाँ जी। वोट दे रहे हैं, ठीक है, वोट दे रहे हैं।
जी हाँ, तो आप देख रहे हैं किस तरह से जो एक उत्साह है लोगों के बीच में, वोटर्स के बीच में, अलग-अलग आयु वर्ग के जो उम्मीदवार, जो वोटर्स है वो यहाँ पर वोट डालने के लिए आए।
जी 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 प्रणव।
बेहद दिलचस्प मुकाबला है, तीनों ही त्रिकोणीय मुकाबला है।
जी आ,
और
जी बहुत बहुत शुक्रिया प्रणव। काफ़ी अहम चुनाव है ये और आ, आने वाले नगर निगम चुनाव पर भी इसका असर देखने को मिल सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं।
भारत और बांग्लादेश आतंकवाद के खिलाफ सहयोग बढ़ाने पर सहमत हुए हैं। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना से शनिवार को वार्ता के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कट्टरपंथ के प्रसार को पूरे क्षेत्र के लिए गंभीर खतरा बताया। शेख हसीना ने भी आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में पूर्ण सहयोग का भरोसा दिलाया। दोनों देशों के बीच 22 समझौतों पर हस्ताक्षर हुए और भारत ने बांग्लादेश के लिए साढ़े चार billion dollar line of credit का ऐलान किया।
हैदराबाद हाउस में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच मुलाकात में रिश्तों की गर्माहट साफ नजर आई। द्विपक्षीय मुलाकात के अलावा भारत बांग्लादेश के बीच प्रतिनिधि मंडल स्तर की वार्ता भी हुई। दोनों नेताओं ने तीस्ता जल बंटवारे समझौते पर चर्चा की और जल्द समाधान की उम्मीद जताई। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की मौजूदगी से तीस्ता मामले के हल को लेकर दोनों देशों का भरोसा बढ़ा है। इस दौरान प्रमुख क्षेत्रों में 22 करार और समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। इनमें रक्षा सहयोग पर चार, परमाणु ऊर्जा के सहयोग पर तीन और बाह्य अंतरिक्ष में सहयोग पर एक समझौता हुआ। न्यायिक क्षेत्र में सहयोग पर दो और आईटी, साइबर सुरक्षा, भूगर्भीय सर्वेक्षण के क्षेत्र में एक एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए। इसके अलावा शिपिंग से संबंधित यात्री, क्रूज सेवा और लाइट हाउस निर्माण को लेकर तीन करार हुए।
I firmly believe that it is only my government and Excellency Sheikh Hasina, your government, that can and will find an early solution to Teesta water sharing.
Our borders peaceful and free from criminal activities. We also pledged zero tolerance against terrorism and violent and violent extremism.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश की विकास परियोजनाओं के लिए साढ़े चार billion dollar line of credit का ऐलान किया। साथ ही भारत से रक्षा उपकरणों की खरीद के लिए 50 करोड़ डॉलर की मदद की घोषणा की। दोनों नेताओं ने कोलकाता ढाका के बीच नई ट्रेन सेवा और बस सेवा को हरी झंडी भी दिखाई।
I am also happy to announce a line of credit of US dollars 500 million to support Bangladesh defense related procurement.
Greater connectivity is vital for the development of the region.
चार दिन के भारत दौरे पर शुक्रवार शाम दिल्ली पहुँची बांग्लादेश के प्रधानमंत्री का शनिवार सुबह राष्ट्रपति भवन में औपचारिक स्वागत किया गया। वो राजघाट भी गईं और राष्ट्रपिता की समाधि पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। उन्होंने उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी से भी मुलाकात की और बांग्लादेश की आज़ादी की जंग में शहीद भारतीय सैनिकों के सम्मान में हुए समारोह में भी शिरकत की।
संकेत यह है कि 2019 में बांग्लादेश आम चुनाव के पहले तीस्ता मसले का कोई हल निकल आएगा और यह बांग्लादेश के लिए न सिर्फ राजनयिक विजय होगी बल्कि शेख हसीना की राजनीतिक विजय को भी सुनिश्चित करेगी और भारत के लिए यह काफ़ी सुखद अवसर होगा। राज्यसभा टेलीविजन के लिए कैमरा पर्सन शिव कुमार के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दक्षिण एशिया में आतंकवाद के लिए एक देश को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने पाकिस्तान का नाम लिए बिना उसे विकास की जगह विनाश को तरजीह देने वाला बताया। बांग्लादेश मुक्ति आंदोलन के शहीदों के परिजनों को सम्मानित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि एक देश का मकसद सिर्फ अशांति को बढ़ावा देना है। कार्यक्रम में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना भी मौजूद थीं। एयर इंडिया के बाद फेडरेशन ऑफ इंडियन एयरलाइंस ने भी शिवसेना सांसद रविंद्र गायकवाड़ पर लगा प्रतिबंध हटा लिया है। फेडरेशन में देश की चार बड़ी उड्डयन कंपनियां हैं। रविंद्र गायकवाड़ अब Jet Airways, SpiceJet, Go Air इन और इंडिगो में सफर कर पाएंगे। इससे पहले शुक्रवार को एयर इंडिया ने सरकार के दखल के बाद सांसद पर से हवाई यात्रा का प्रतिबंध वापस ले लिया था। निजी विमानों के संगठन एफआईए ने के मुताबिक सांसद रविंद्र गायकवाड़ ने विमानन कर्मचारियों से अच्छे व्यवहार और उन्हें सम्मान देने का आश्वासन दिया। उत्तर प्रदेश सरकार ने 2010 से 2011 में राज्य की 21 चीनी मिलों की बिक्री में हुए 1100 करोड़ रुपए के घोटाले की जांच के निर्देश दिए हैं। सरकार के आधिकारिक प्रवक्ता ने बताया कि जरूरत पड़ी तो मामले की सीबीआई जांच भी हो सकती है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में गन्ना विकास और चीनी उद्योग विभाग की समीक्षा बैठक में ये फैसला किया गया। उन्होंने कहा कि किसानों को पेराई सत्र 2016-17 के अवशेष गन्ना मूल्य का भुगतान 23 अप्रैल तक किया जाए। साथ ही निर्धारित अवधि में अवशेष गन्ना मूल्य का भुगतान नहीं करने वाले चीनी मिल मालिकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाए। उन्होंने बंद सहकारी चीनी मिलों को अगले पेराई वर्ष में चालू कराने के लिए जरूरी कदम उठाने का भी निर्देश दिया। दिल्ली के जंतर मंतर पर 14 मार्च से तमिलनाडु के किसानों का धरना जारी है। इस बीच शनिवार को भूख हड़ताल में शामिल तीन किसानों की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें आरएमएल अस्पताल में भर्ती कराया गया। किसानों का कहना है कि अगर केंद्र ने उनकी मांगे नहीं मानी तो वो सिर मुड़वाकर और आधी मूंछ बनवाकर धरना जारी रखेंगे। तमिलनाडु के इन किसानों की पहली मांग है कि कर्ज माफ किया जाए। इसके अलावा ये चाहते हैं कि नदियों को जोड़कर बेहतर सिंचाई उपलब्ध हो, पैदावार की सही कीमत मिले और इसके लिए सरकारी व्यवस्था दुरुस्त हो। साथ ही सूखे की मार झेल रहे किसानों को पर्याप्त राहत राशि मिले। पंजाब में बेमौसम बारिश और नमी की गेहूं की फसल पर बुरा असर पड़ा है। फसल की कटाई में देरी के चलते अभी तक गेहूं मंडियों तक नहीं पहुंच पाया है। किसान जल्द ही धूप निकलने और फसल सूखने की उम्मीद कर रहे हैं।
ये है पंजाब के माझा इलाके की फसल मंडी। इन दिनों ये मंडी गेहूं की फसल से गुलजार रहा करती थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। बेमौसम बारिश और नमी की वजह से गेहूं अब तक मंडियों तक नहीं पहुंच पाया है। इसका असर मंडी से जुड़े लोगों के काम पर पड़ा है।
ਮੌਸਮ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇੱਧਰ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਹਨੇਰ ਚੱਲਦੇ ਆ।
ਬਾਰਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਆ, ਹਨੇਰ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਣਕ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ।
माझा के खेतों में गेहूँ की फ़सल तैयार है, लेकिन धूप नहीं लगने से कटाई नहीं हो पाई। किसानों को उम्मीद है कि अगले हफ़्ते तक धूप खिलेगी। सरकारी एजेंसियाँ भी गेहूँ के मंडी में आने का बेसब्री से इंतज़ार कर रही हैं।
ਬਰਸਾਤ ਬਰਸੂਤ ਬੜੀ ਹੋਣ ਡਈ ਆ ਜੀ, ਗੜੇ ਗੁੜੇ ਪੈ ਗਏ ਆ ਜੀ, ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਆ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਤੇ, ਬੜੇ ਗੜੇ ਬੜੇ ਪੈ ਗਏ ਲੁੱਪ ਗਏ ਜਗਾਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਪਸੂੜੀ ਆ ਭਾਅ ਦੀ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਭਾਅ ਦੀ ਪਸੂੜੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਆਂਦੀ ਆ ਵੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਕਾ ਕੇ ਲਿਆਓ, ਆਉਂਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ 24 ਘੰਟੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦਿਆਂਗੇ।
बारिश से गेहूँ को होने वाले नुकसान के मद्देनजर सरकार ने पिछले साल इसके लिए एक हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया था, जो इस बार बढ़ाकर एक हज़ार छह सौ पच्चीस रुपये कर दिया गया है। ऐसे में किसान जल्द ही हालात सामान्य होने की उम्मीद कर रहे हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Jharkhand के सिमडेगा में नक्सली हमले में थाना प्रभारी और सिपाही की मौत हो गई, जबकि एक सिपाही घायल हो गया। शनिवार को पीएलएफआई उग्रवादियों के ने महाबुवांग गाँव में छिपे होने की सूचना मिली थी, जिसके आधार पर थाना प्रभारी विद्यापति सिंह की टीम उग्रवादियों को घेरने पहुँची। इस दौरान उग्रवादियों ने सरेंडर का नाटक कर टीम पर हमला कर दिया। इसके बाद सभी नक्सली मौके से फरार हो गए। आतंकवादियों ने शनिवार को जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में पुलिस दल पर फायरिंग की। वारदात पीडीपी की चुनावी सभा के नजदीक हुई। फायरिंग के बाद आतंकी भाग गए। इसमें कोई घायल नहीं हुआ। पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई की। आतंकियों की धरपकड़ के लिए तलाशी अभियान शुरू किया गया है। अनंतनाग में 12 अप्रैल को लोकसभा उपचुनाव होना है। ओडिशा के भद्रक में सांप्रदायिक तनाव के मद्देनजर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इलाके में एक हजार से ज्यादा सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया है। इससे पहले कल सुरक्षा बलों ने भद्रक के कर्फ्यू वाले इलाके में फ्लैग मार्च किया। इसके अलावा धामनगर और वासुदेवपुर में भी एहतियात बरती जा रही है। हिंसा से बचने के लिए इन इलाकों में धारा 144 लागू की गई है। स्थानीय प्रशासन लगातार हालात पर नजर बनाए हुए है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक धर्म के अपमान का कथित वीडियो सामने आने के बाद इलाके में सांप्रदायिक तनाव पैदा हो गया था। अब तक इस मामले में 30 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। केंद्र के नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत राष्ट्रीय गंगा सफाई मिशन ने दो हजार एक सौ चौवन करोड़ रुपए की 26 परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है। इसका मकसद गंगा नदी में प्रदूषण को कम करना है। परियोजनाओं के तहत रोजाना 188 करोड़ लीटर पानी की सफाई के लिए 13 सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाए जाएँगे। इनसे उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, झारखंड और दिल्ली में सीवेज नेटवर्क का विकास किया जाएगा। इसके साथ ही उत्तराखंड में 30 मिलियन लीटर प्रतिदिन की क्षमता वाले 5 एसटीपी में सुधार होगा। मिशन ने दिल्ली, हरिद्वार और पटना में 145 किलोमीटर की लंबाई वाले सीवेज नेटवर्क की 5 परियोजनाएँ बनाने का निर्णय लिया है।
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी की पत्नी सलमा अंसारी ने तीन तलाक को गलत बताया है। अलीगढ़ में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि तीन बार तलाक बोलने से तलाक नहीं होता। उन्होंने कहा कि मसले को जानने के लिए कुरान पढ़ा जाना चाहिए। अंसारी के मुताबिक कुरान के जरिए इस मामले को सुलझाया जा सकता है। उपराष्ट्रपति की पत्नी के मुताबिक सुनी सुनाई बातों पर अमल नहीं किया जाना चाहिए। गौरतलब है, दिसंबर 2016 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने तीन तलाक को गलत बताते हुए मुस्लिम पर्सनल लॉ में संशोधन के बारे में पूछा था। सुप्रीम कोर्ट में भी तलाक से जुड़े मुद्दे पर कई याचिकाएं दाखिल हैं। हरियाणा के इतिहास में पहली बार राज्य में लिंगानुपात ने 950 का आंकड़ा छुआ है। राज्य में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के मुताबिक इस साल मार्च तक जन्म के समय लिंगानुपात 1000 लड़कों पर 950 लड़कियों का रहा। खट्टर के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम की शुरुआत के बाद हरियाणा में लिंगानुपात को बेहतर करने के लिए एक चुनौती के तौर पर देखा गया। हरियाणा हरियाणा सरकार के मुताबिक प्रदेश में पीसीपी एंड डीटी अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे और एमटीपी अधिनियम 1971 के जरिए बड़े स्तर पर अभियान चलाया गया। जम्मू कश्मीर में हालात सामान्य होने लगे हैं। बाढ़ का संकट टल चुका है। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती से बात कर हालात का जायजा लिया। मध्य भारत में सूरज की तपिश लोगों को जला रही है। विदर्भ समेत कई इलाकों में गर्मी से लोग परेशान हैं।
जम्मू कश्मीर में रुक रुक कर बारिश और बर्फबारी जारी है। निचले इलाकों में पानी का स्तर कम हो रहा है। अधिकारियों के अनुसार बाढ़ का संकट टल चुका है। हालाँकि झेलम नदी अब भी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। भूस्खलन की वजह से श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे चौथे दिन भी बंद रहा। गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती से बात कर हालात का जायजा लिया। उधर देश के कई इलाकों में चिलचिलाती गर्मी लोगों की परेशानियाँ बढ़ा रही है। पूरा विदर्भ, गुलबर्गा और बिहार का गया गर्मी से जूझ रहा है। गर्मी से बचने के लिए लोग तरह तरह के उपाय कर रहे हैं। मटके की बिक्री भी बढ़ गई है।
इस बार ह्यूमिडिटी है वेदर में और चिलचिलापन है जो गया में फेमस है, हमेशा से रहा है। गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है।
साल में गर्मी ज़्यादा होगा अभी। हाँ धूप ज़्यादा है अभी। अगला अप्रैल मई में होने वाला है, अप्रैल में गर्मी चालू होगा तो अभी इतना गर्मी होता तो आगे कितना गर्मी होएगा।
मौसम विभाग के मुताबिक गर्मी से फिलहाल राहत नहीं मिलेगी।
फिलहाल सामान्य से ज़्यादा टेम्परेचर चल रहे हैं, हायर टेम्परेचर्स हैं और ये स्थिति बनी रहेगी अगली तीन दिन तक तो और उसके बाद भी ऐसे फिलहाल कोई उम्मीद नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा कम होगा। तीन से चार डिग्री अबाव नॉर्मल चल रहे हैं, सामान्य से ज़्यादा टेम्परेचर चल रहे हैं और यही बरकरार रहेगा कम से कम एक हफ्ते तक।
पूर्वोत्तर भारत के साथ ही उत्तर प्रदेश, गोवा, तेलंगाना और तमिलनाडु में भी तापमान सामान्य से ज्यादा है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
उधर उधर अमेरिका में हुए हमले में एक भारतीय की मौत पर भारत सरकार को रिपोर्ट मिल गई है। विदेश मंत्रालय पूरे मामले पर नजर रखा रहा है। विक्रम जयराल की गुरुवार को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी।
वॉशिंगटन में विक्रम जरियाल की हत्या के बाद होशियारपुर के उनके घर में गम पसरा है। 6 अप्रैल की रात विक्रम गैस स्टेशन में काम कर रहे थे। इसी दौरान दो बदमाशों ने उनसे लूटपाट की कोशिश की। इसका विरोध करने पर विक्रम को गोली मार दी गई। वो 25 दिन पहले अमेरिका पहुँचे थे।
ਥੋੜ੍ਹੇ ਨੋਨ ਪਰਸਨ ਸੀ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਾਹਰ ਗਏ ਕਿਤੇ, ਸਟੋਰ ਤੇ ਇਕੱਲਾ ਸੀਗਾ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੋਬਰ ਵਗੈਰਾ ਆਏ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਲੁੱਟੇ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਗਏ ਉਹਨੂੰ।
विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कहा कि हत्या पर वॉशिंगटन राज्य से रिपोर्ट मिल गई है। अमेरिका में भारतीय अधिकारी पूरे मामले पर नजर रखे हैं और जाँच एजेंसियों के संपर्क में हैं।
ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਲਈ ਆਇਆ ਹਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਵੀ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ।
डेढ़ महीने में अमेरिका में भारतीय की हत्या का ये तीसरा मामला है। इससे पहले 22 फरवरी को कंसास में इंजीनियर श्रीनिवास कुची भोतला, जबकि 2 मार्च को व्यवसायी हरनीश पटेल की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
TB के खिलाफ जागरूकता अभियान तो देश में कई तरह से चलाए जाते हैं, लेकिन इस बीमारी को देश से दूर भगाने और लोगों को इस मुहिम से जोड़ने के लिए हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में शनिवार को एक दिलचस्प आयोजन हुआ। सांसदों और मुंबई के फिल्म कलाकारों के बीच टी ट्वेंटी क्रिकेट का रोमांचक मुकाबला हुआ।
धर्मशाला के एचपीसीए स्टेडियम में हुए रोमांचक टी ट्वेंटी मुकाबले में बॉलीवुड अभिनेताओं की टीम ने सांसदों को आठ विकेट से हरा दिया। 221 रनों का पीछा करती हुई मुंबई हीरो की टीम ने महज 16.3 ओवर्स में लक्ष्य हासिल कर लिया। अभिनेताओं की तरफ से सन्नी ने 48 गेंदों में शानदार छियासी रन और शब्बीर अहलूवालिया ने 16 गेंदों में उनचास रनों की नाबाद पारी खेली।
हम एक मैसेज देना है पूरे हिंदुस्तान में कि टीबी से लड़ो and people love watching movies so they get more attracted to see what an artist or a cricketer says. You know, that's why I'm here to make the awareness.
सांसदों की टीम के लिए ओपनिंग करने आए भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन। शुरुआत में उन्होंने कुछ कलात्मक शॉट्स लगाए, लेकिन नौ रन के स्कोर पर वो चोटिल हो गए तो लगा कि मुकाबले का रंग फीका पड़ेगा। लेकिन इसके बाद मैदान में उतरे अनुराग ठाकुर और सलामी बल्लेबाज प्रशांत चोपड़ा ने बेहतरीन खेल का नमूना पेश किया। प्रशांत चोपड़ा मात्र इकसठ गेंदों में 141 रन बनाकर नाबाद रहे। आखिरी ओवर्स में उन्होंने शानदार शॉट्स लगाकर स्कोर को 221 पर पहुँचा दिया। अनुराग ठाकुर 42 गेंदों में चौवन रन की शानदार पारी खेलकर आउट हुए।
एमपीज इलेवन और मुंबई हीरोज़ का मैच देश में जागरूकता फैलाने का काम करेगा कि भारत को टीबी मुक्त करना है। दुनिया की सबसे ज़्यादा टीबी की आबादी भारत में है और हम भारत को टीबी मुक्त करेंगे।
ये संवाद मूल रूप से ट्यूबरकुलोसिस को आ, उसकी नींव से मिटा देने के लिए है। और इस ट्यूबरकुलोसिस एलिमिनेशन या इरेडिकेशन का जो राष्ट्रीय अभियान है, आज भी प्रत्येक दिन 1400 लोगों की मृत्यु टीबी के कारण होती है।
आपको बता दें कि टीबी के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए इस खास मुकाबले का आयोजन हुआ था। दुनिया में टीबी का सबसे ज्यादा मरीज भारत में रहता है। ये दुनिया में सबसे घातक 10 बीमारियों की सूची में शामिल है। 2015 में देश में 17 लाख चालीस हजार से ज्यादा टीबी के मामले दर्ज हुए।
33 runs from 10 deliveries. Uh, so many things, uh, and uh, people around you can help you.
भारत, इंडोनेशिया, चीन, नाइजीरिया, पाकिस्तान और दक्षिण अफ्रीका में पूरी दुनिया के 60 फीसदी टीबी मरीज रहते हैं।
That uh, you're still playing active cricket. You were playing for India when you became uh, the hero, and he had Parveen Babi as his heroine.
मैच से पहले हुए सेमिनार में भी इस बीमारी को देश से दूर भगाने का संकल्प लिया गया।
So I asked him, uh, how, how do you feel uh, uh, talking in uh, front of a camera?
धर्मशाला से अनुदीवान के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
Bharat ने डेविस कप में उज्बेकिस्तान पर तीन शून्य की अजेय बढ़त बना ली है। शनिवार को रोहन बोपन्ना और एन श्रीराम बालाजी की जोड़ी ने डबल्स मुकाबला जीतकर भारत को जीत दिलाई। भारतीय जोड़ी ने उज्बेकिस्तान के फारूख दुस्तोव और संजार फाजीब की जोड़ी को मुकाबले में 6-2, 6-4, 6-1 से हराया। इस जीत के साथ भारत ने लगातार चौथे साल विश्व ग्रुप प्ले ऑफ के लिए क्वालिफाई कर लिया है। हिंदी फिल्मों के जाने माने निर्माता और निर्देशक शक्ति सामंत की आज पुण्यतिथि है। शक्ति सामंत की फिल्में रहस्य, रोमांस और ड्रामा से भरपूर रहती थी। उनकी मशहूर फिल्मों में आराधना, कटी पतंग, अमर प्रेम, बालिका वधू और अनुराग शामिल है। उन्होंने कश्मीर की कली, China Town, the great gambler, an evening in Paris जैसी हिट फिल्में भी बनाई। एक बेहतरीन कहानी के साथ उनकी फिल्मों की खासियत थी उनके गीत। आइए सुनते हैं शक्ति सामंत की फिल्मों के कुछ बेहतरीन गीत।
अकेली अकेली कहाँ जा रहे हो, हमें साथ ले लो जहाँ जा रहे हो। अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो?
और आखिर में हेडलाइंस। राष्ट्रपति का बढ़ती आबादी के मद्देनजर संसद की सीटें बढ़ाने पर जोर, कहा चुनाव प्रक्रिया पर भी हो विचार। चुनावी वादे पूरे नहीं होने पर मुख्य न्यायाधीश ने भी जताई निराशा। नौ राज्यों की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव आज। श्रीनगर लोकसभा सीट पर भी मतदान जारी, 13 अप्रैल को आएँगे नतीजे।
झारखंड के सिमडेगा में नक्सली हमला, मुठभेड़ में एक पुलिस अधिकारी समेत दो जवान शहीद, हमलावरों ने धोखे से बनाया निशाना। ओडिशा के भद्रक में सांप्रदायिक तनाव, अर्धसैनिक बलों ने किया फ्लैग मार्च, केंद्र ने की शांति बनाए रखने की अपील। और डेविस कप में रोहन बोपन्ना और श्रीराम बालाजी जीते, उज्बेकिस्तान पर बनाई तीन शून्य की अजेय बढ़त, विश्व ग्रुप प्लेऑफ में पहुँचा भारत। फिलहाल खबरों में इतना ही, आगे देखिए मैं भी भारत।